तो हम लोगे लास्ट पास में जो बेखा था यह था कि आईजोमरिजम तो हम लोग बाड़ी दो पार्ट्स में ग्लाइट कर सकते हैं एक है स्ट्रुक्चरल और एक है स्टीडियो आईजोमरिजम स्ट्रुक्चरल और स्टीडियो का क्लासिफिकेशन का लॉजिक क्या था यह भी हमको शाय थोड़ा यात होगा स्ट्रुक्चरल का स्ट्रिक्ट रूल था कि स्ट्रुक्चर मस्ट पी डिफरेंट सबसे बहुता है वाइ structure हम लों का मतलब होता है कि connectivity, connectivity जो है एक आटम की दूसरे से और उसकी अगले से and so on, पूरे molecule में जो connectivity है, वो different होनी चाहिए, it should be different. और स्कीलियो का सबसे पहला रूली ही यह है कि structure या connectivity या connectivity that includes all sigma and pi bonds of entire molecule, वोड़े molecule की connectivity for two isomers, जो दो isomers की अब बात करना चाहते हैं, should be, क्या, same, should be same. वो बिल्कुल same होनी चाहिए. एक बात हम लोग तो पहले अच्छे सब्सक्राइब को, कि अगर कोई ही if any difference, या if any connectivity difference create हो गया, या if any connectivity या structural difference create हुआ, structural difference create हुआ, ठीक है, तो it immediately moves to, जो भी classification होगा, तो तिलंत्र है, moves to structural हो जाएगा, फिर वो stereo में count नहीं होगा, सबसे पहना point stereo होनी का यह है, कि structure entirely same होना चाहिए. अब अगर structure same है, अगर structure same है, तो different क्या होगा चाहिए, तो उसके लिए है कि orientation, सिर्फ orientation in space, जो हो different होना चाहिए, with respect to each other. एक दूसरे के respect में, जो space में orientation हो हो different होना चाहिए, यह stereo algorithm का पहला definition है, structure same, और space में orientation different. कैसे different है, यह मेंने ही पता है, बट space में बच दिफरेंट है, इसके सबसे अचा एग्जामपल एक्ज़ी सिस्ट्रॉंस से, सबसे अचा एग्जामपल एक्ज़ी सिस्ट्रॉंस से. यह stereo जो है, निफ्लेस तुसे टूसरे के fulltime लेकर आँ अराम द लेख सकते हो, मैं यह section इहां से एंटागता हूं, इमिटों के stereo algorithm पढ़ आ है. इस टीडियो जो है फ़र्दर दो पार्स में डिवाइटगी है, तो बच्छके सबस्तों के अदर स्टिरियो, और उसके अंदर फ़र्दर जो दो पार्ट्स में डिवाइटगी है वो हैं configurational और confirmation यह दो पार्ट्स है तो हमारा एम जो है हमने क्या कर लिया देखो अब तक हमने अब तक structure बना पार्ट कर लिया है अब हमें क्या करना है हमें configuration और confirmation बन बन पढ़ना है इनके भी further सा पार्ट्स है अमाल अगरक section के उसे रेखेंगे तो इन दोनों में जो difference है सबसे important चीज़ जो difference है इन दोनों के अंदर वो क्या है इन दोनों के लिए वो definitions hold करती है जो अब हमें हमने जस्ट एक slide पहले note किया था stereo के लिए इसमें डाउपने हमना चलिए structure same और orientation in space different तो अगर इसके दो स्कीरियो आजमर्स जिलका space में orientation different है are not interconvertible are not interconvertible या interchangeable on its own और interchangeable on its own खुद अपने आप room temperature पर अगर दो आजमर्स दो stereo आजमर्स एक दूसरे में convert नहीं हो सकते हैं तो हम लोग उसे configurational में डालते हैं तो यह तो इतो वाकती अजीब बात लगती है कि दो stereo isomors दो आजमर्स इसमें convert के होंगे ऐसे तो उमने कभी नहीं देखा कभी ring chain isomerism कभी position isomerism कभी कोई किसी में अपने हाप convert नहीं होता अगर हमारे पास pent hex 2 own है और hex 3 own है तो हमारे पास में ऐसा कभी नहीं होगा कि 2 own अपने हाप 3 own हो जाए यह बात बिल्कुल सही है Actually structural के अंदर कभी interconversion possible नहीं है Configurational के अंदर भी कभी interconversion possible नहीं है यह जो है यह confirmation एक्षडी प्रब्लम है Confirmational एक इतना अजीव isomerism है इसको अफं जो है लोग false isomerism दी बहते है इसे उफन लोग false isomerism ही बहते है कि तदस इस अच्छीड़ बुला भी चाहिए कि नहीं बोला जीए इसकी यह खासबात है कि वो जो दो stereo isomers है और दोज इसकी आजीए नहींग से निente-या को घृतव आ는데 है वो चाहिए और रृिंटर के रांदर इंटर कि तुरिए और के रांदर इंटर नगरो ज्या गीन अंगरा ज्यानदर के रां 넣ए रहते हैं and exist in a dynamic equilibrium, in a dynamic equilibrium में exist करते हैं एक दूसरे के साथ में, with each other, मतलब इसी कोदी तुमाने पास एक mixture की form में इस यह जो stereo isabot से रहते हैं और constantly एक form दूसरे form में convert होता रहता है, अपने आपी, at room temperature, at room temperature, ठीक है, हम उसको information बहते हैं, तो basically दोनों के अंदर से main difference है वह यह है, कि एक convert नहीं होता है, जो कि actually एक compound दूसरे compound से distinct रहेगा नहीं होना चाहिए, दूसरा convert होता है, तो हम मैं इसके exam दूस्तों भी नहीं explain कर सकता हूं है, लेकिन इसके यह हम तो बहे हो, कि सिस-फ्रांस isomerism जो तुम जानते हो, इस ताही की ज़ना है, तो मैं फिर यहां पे तुम्हें एक बार पॉस्ट करके लिख लेका section पूरा कर लेना चाहिए, तो हम पर एक बार configuration isomerism में आते हैं, तो coming to configuration isomerism में हमाले पास, उसके नदर क्या है, configuration isomerism है, तो configuration isomerism में, configuration isomerism में फिर दो पार्ट्स है, इसका जो पहला पार्ट है, वो, अब यहां से actually चीज़े काफी important हो जाती है, वो है geometrical isomerism, जो है geometrical isomerism, जो है geometrical isomerism जो है, और इसका एक्जाम्पल जानते हो, सिस्ट्रांग जमें आता है, तो यहां फोड़ा समझनी में तुमा टायू लग सकता है, यह एक्शुरी कैसे डिल किया जाता है, तो हम लोग, हम लोग geometrical isomerism में फंदो compound को बहती हैं, ठीके, two compounds, ठीके, का structure क्या हो, क्या हो, structure, same, same हो, ठीके, बाली का बीशिर, दूसरी हो, जिल का orientation in space different, राइट ठीक है, जिसमे क्या हो कि, वो orientation in space difference जो होता है, तो तो किस टाइप का difference होगा, तब यहां बस्पस्पाई किया जा रहा है, कि distance between at least two atoms, कम से कम दू atoms के बीचना बज्यो, distance है, between at least two atoms in two isomers, in these two compounds, in the two compounds, यहां isomers, isomers, हां तो लो क्या बहुत है कि distance between at least two atoms काम से कम दो atoms इन दोनों compounds में ऐसे होने चाहिए जिनकी बीच का distance अगर एक compound में लिट से कुछ x है तो दूसरे compound में वो x ना हो पस ये चीज सबसे ज़री है कि at least two atoms इच में space में ऐसा orientation होना चाहिए कि अगर distance change हो जाए तो distance between at least two atoms in the two compounds or isomers is different ठीक है और तीसरा वही same point जो अंगर पहले लिखा था कि they should be non-interconvertible, को non-interconvertible होने चाहिए तो अब यहां से हम लोग अपने discussion स्टार्ट करते हैं कि यह यह जो तीनों points है इसको हम लोग इससे हम लोग क्या-क्या confusion निवाज होते हैं ठीक है तो अख भूओ